Hi friends, cookwithNishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट डोनट की रेसिपी। ये बहुत ही इंस्टेंट बनेगी, बड़े और बच्चे सभी इसे बहुत ही प्यार से खाएंगे। आप इसे कभी भी बना सकते हैं इंस्टेंटली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं डोनट की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप मैदा। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी पाउडर शुगर यानी कि पिसी हुई चीनी। मैंने नॉर्मल चीनी को ग्राइंडिंग जार में पीस के ले लिया है। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून नमक। नमक के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून बेकिंग पाउडर। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच देसी घी। आप चाहें तो यहाँ पे ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दही। ध्यान रखेंगे हम इसका डो दही से ही तैयार करेंगे, फ्रेश दही ही हमें लेनी है। तो डो हम गूँथते जाएंगे और एक एक चम्मच दही डालते जाएंगे। जितनी की ज़रूरत हो उतनी ही दही हम इसमें ऐड करेंगे, जितने का हमारा अच्छा सा स्टिकी डो लग के तैयार हो जाए। तो देखिए जितनी मुझे ज़रूरत है उतनी उतनी दही मैं इसमें डाल के अच्छी तरीके से डो तैयार कर लूँगी। ध्यान रखेंगे हमें सूखा डो नहीं तैयार करना है, हमें थोड़ा सा चिपचिपा यानी स्टिकी सा डो तैयार रखना है। तो देखिए हमारा डो एकदम रेडी है। अब इसे हम ढक के आधे से एक घंटे तक के लिए रेस्ट पे रख देंगे। तो देखिए एक घंटा लगभग हो चुका है और जो हमारा डो है वो अच्छी तरीके से फूल चुका है। आपको देखने से ही पता चलता होगा। अब मैं एक चकला लूँगी, चकले पे हम थोड़ा सा आटा स्प्रिंगल करेंगे। फिर इसके बाद जो डो हमने लिया है उसे हम इस पे रख लेंगे और इसे हम अच्छी तरीके से बेल लेंगे। ध्यान रखेंगे ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्के हाथ से इसे हमें बेलना है और बार-बार इसे चकले से उठाना भी नहीं है। फिर इसके बाद मैं एक छोटी सी ग्लास ले रही हूँ, ग्लास से हम इसे शेप देंगे डोनट का। तो देखिए इसी तरीके से मैं सारे डोनट को अच्छी तरीके से शेप दे दूँगी। मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बहुत इजीली निकल के बाहर भी आ जाएगा और बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब इसे हम बीच में से नोज़ल से मैं इसे शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी ढक्कन से भी शेप दे सकते हैं। तो देखिए हमारा डोनट एकदम रेडी है। अब ये जो बीच का हिस्सा है इसे भी हम निकाल देंगे, बाद में इसके भी डोनट बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मेरे सारे डोनट रेडी है। अब मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे और ऑयल को हम अच्छी तरीके से प्रॉपर गर्म होने देंगे। तो देखिए हमारा ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब एक एक करके मैं इसमें सारे डोनट डालूंगी जितने कि हमें एक बार में फ्राई करने हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे डोनट एक एक करके डाल दिए हैं। फ्लेम को हम अपने स्लो ही रखेंगे क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाते हैं।
अब इसे हम एक एक करके पलट लेंगे और ध्यान रखेंगे फ्लेम हम अपना स्लो ही रखेंगे, हाई नहीं करेंगे वरना ये जल सकते हैं। हम इसे अच्छी तरीके से उलट पलट के ब्राउन कर लेंगे। इसके बाद हम सारे डोनट अब निकाल लेंगे ऑयल से बाहर। तो देखिए ये एकदम तैयार है। अब मैं इन्हें बाहर निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही फूले फूले और स्पंजी बने हैं। इसके बाद मैं रखूँगी गैस पे पानी। पानी को हम अच्छी तरीके से बॉईल होने देंगे। इसके ऊपर हम रखेंगे एक नॉन स्टिक पैन। इसमें मैं डालूँगी चॉकलेट। आपको जो चॉकलेट पसंद है आप वो यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरीके से मेल्ट होने देंगे। तो देखिए हमारी जो चॉकलेट है वो बहुत ही अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। अब इसे हम गैस से नीचे उतार लेंगे और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और इसके बाद जो डोनट हमने लिया है उसे हम इसमें डिप करेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए मैंने अपने डोनट अच्छी तरीके से इसमें डिप कर दिए हैं। इसी तरीके से मैं सारे डोनट डिप करके एक प्लेट में रख लूँगी। इसके बाद जो ये कलरफुल सौंफ की गोली होती है, आप जो भी चाहे वो यूज़ कर सकते हैं। हम इसे इससे डेकोरेट कर देंगे। तो देखिए हमारे डोनट सर्व करने के लिए एकदम तैयार हैं। मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ कि ये कितने ही सॉफ्ट और कितने स्पॉन्जी बने हैं। इसे ज़रूर बनाइएगा, बच्चे तो बहुत ही खुश हो जाएंगे। तो देखिए ये कितने सॉफ्ट बने हैं। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मैं आपसे मिलूँगी फिर किसी नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Okay friends, bye.